नमस्कार, नेक्स्ट नाइन यूज नेशन देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ सलोनी सरी जम्मु कश्मीर में इस सार विधान सबत चुनाब होनी की पूरी-पूरी संभावना है इससे पहले चुनाबायोग ने बड़ा एलान किया है जम्मु कश्मीर के मुख निर्वाच को डाल सकते हैं इसके लिए उनुन्होंने निवास प्रमाण की जरुवत नहीं है इतना इन यह भी कहा कि जम्मु कश्मीर में सुरक्षा के लिए तनाध इस बार वोटर लिस्ट में अपना नाम शामिल करा सकते हैं जमुकश्मीर में तनातु रक्षबलों के जवान भी बोटलिस्ट में नाम शामिल कराकर इस बार वोट डाल सकते हैं। पिर्देश कुमार ने बताया कि जमुकश्मीर को विशेश राज का दर्जा देने वाले अनुछे 370 के रद्ध होने के बाद पहली बार बदाता सूची में विशेशन शोधन हो रहा है। एसे में उमीड ये है कि इस बार बड़े पैमाने पर बदलाब होगा। इतना ही नहीं तीन सार में बड़ी संख्या में यूवा 18 सार या उसे अधिक उम्र के हो गए हैं। तो वहीं उन्होंने बताया कि 15 सितंबर से वोर्टा लिस्ट में नाम शामिल करने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ये प्रक्रिया 25 अक्टूबर तक चलेगी। पीडीपी चीफ और पूर्फ सीएम महभूबा मुफ्ती ने इस मामने में केंद सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने ट्विट कर कहा कि जम्मु कश्मीर में चुनावों को स्थगित करने संबंदी भारत सरकार का फैसला टेले बीज़ेपी को लाप पहुचाने और अब गैर स्थानी लोगों को वोट देने की अनुमती देने का फैसला चुनाव परिमानों को प्रभावित करता अब देखने वाली बात ये होगी कि इस बार कब तक आखे जम्मु कश्मीर में विधान सभा चुनाव हो पाते हैं तब तक लिए आप जोड़े हमारे साथ धन्यवा